यूपी Election 2022 को लेकर सभी पार्टियाँ अलग-अलग वादे, दावे और घोषणाएँ कर रही हैं, लेकिन आम आदमी पार्टी ने आज राजधानी Lucknow में एक विशाल जनसभा का आयोजन किया, जिसके मुख्य अतिथि दिल्ली के सीएम और आम आदमी पार्टी के संयोजक Arvind Kejriwal थे, जिन्होंने बड़ा ऐलान कर दिया और बीजेपी सरकार पर तंज भी कसा कि यही बीजेपी सरकार ने कब्रिस्तान और शमशान घाटों पर सियासत शुरू की थी। कोरोना काल में बीजेपी सरकार ने उन्हीं कब्रिस्तान और शमशान घाट में लोगों को पहुंचाने का काम किया। केजरीवाल ने बड़ी घोषणा भी यूपी चुनाव में की। उन्होंने कहा कि बिजली का जो बिल है वो यूपी की जनता का मुफ्त होगा, मतलब यूपी की जनता को बिजली मुफ्त मिलेगी। उन्होंने दिल्ली का उदाहरण देते हुए कहा कि दिल्ली में हमने मुफ्त बिजली देने का बड़ा काम किया है और बाबा साहब भीमराव अंबेडकर के सपने को लेकर Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी लगातार काम कर रही है। शिक्षा बाबा साहब भीमराव अंबेडकर का बड़ा सपना था। केजरीवाल ने यूपी सरकार पर और बीजेपी सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि दिल्ली के स्कूलों की हालत बद से बदतर है। वहीं दिल्ली में उन्होंने स्कूलों की हालत में सुधार किया। इस बात को लेकर बीजेपी सरकार के शिक्षा मंत्री ने दिल्ली के शिक्षा मंत्री को एक चैलेंज भी किया कि आप यूपी के सरकारी विद्यालयों को देखें। तो दिल्ली के शिक्षा मंत्री Arvind Kejriwal के करीबी मनीष सिसोदिया Lucknow निकल पड़े और उन्हें Lucknow पुलिस कमिश्नर ने रोक लिया और यहाँ के विद्यालयों का निरीक्षण नहीं करने दिया। आम आदमी पार्टी की आज महारैली में एक बड़ा ऐलान किया गया कि 18 वर्ष से ऊपर की उम्र की सभी महिलाओं को हजार रुपए उनके खाते में हर महीने दिए जाएँगे। चुनावी दाव और चुनावी घोषणा पर जनता कितना विश्वास करेगी ये तो 22 का चुनाव ही बताएगा, लेकिन आम आदमी पार्टी ने अपनी इन घोषणाओं से कहीं ना कहीं सियासी हलचल पैदा कर दी है। हंगामा टाइम्स न्यूज आज आपको दिखा रहा है कि किस तरह से चुनाव 2022 को लेकर आम आदमी पार्टी की ओर से एक बड़ी घोषणाएँ की गई है। मुफ्त बिजली, मुफ्त शिक्षा और महिलाओं को एक हजार रुपए महीने की धनराशि उनके खातों में। आइए डालते हैं Arvind Kejriwal की इस महारैली पर नजर, जिसमें कहीं ना कहीं एक जनसैलाब उमड़ा। राजधानी के स्मृति उपवन मैदान को पूरा भर दिया गया।
और Arvind Kejriwal की जय जयकार से पूरा मैदान गूंज उठा। आइए डालते हैं एक विशेष रिपोर्ट पर नज़र कि किस तरह से Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी की महारैली में दिखा जन सैलाब और कहीं ना कहीं उनकी घोषणाओं से सियासी गलियों में हलचल भी मच गई।
इनकलाब इनकलाब संजय भैया संघर्ष करो। Arvind Kejriwal, भारत माता की इनकलाब इनकलाब। सब लोग अपना स्थान ग्रहण करें प्लीज। एक बार बैठ जाइए सब लोग।
मैं Lucknow की धरती पर हिंदुस्तान की राजनीति के उस योद्धा को नमन करता हूँ, स्वागत करता हूँ, जिन्होंने इस देश की राजनीति जो पूंजीपतियों के कमरों में बंद थी उसको आम आदमी तक पहुँचाने का काम किया, आप तक पहुँचाने का काम किया, हिंदुस्तान के आम इंसान के मुद्दों तक पहुँचाने का काम किया। मैं Arvind Kejriwal जी का नए साल में नई राजनीति के लिए उत्तर प्रदेश की राजधानी Lucknow में हृदय से स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। एक बार जोरदार तालियाँ पीछे तक बजाइए, खड़े हो जाइए अपने अपने जगहों पे सारे लोग खड़े होकर अभिवादन करें अपने नेता का। पीछे तक सारे लोग खड़े हो जाएँ, जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए। और कोई भी साथी इधर नहीं रहेगा, सब सामने आ जाएँ। अरविंद जी, उत्तर प्रदेश के लिए एक सपना, आम आदमी पार्टी की सोच, आम आदमी पार्टी के कार्यक्रम, आम आदमी पार्टी की योजनाएँ और उत्तर प्रदेश में आम आदमी पार्टी की सरकार बनेगी तो किन मुद्दों पर बनेगी, वो सपना आपके लिए लेके आए हैं। इसलिए उनकी पूरी बातचीत को सुनिएगा और सिर्फ सुनिएगा नहीं, उत्तर प्रदेश के एक एक घर में, एक एक गाँव में Arvind Kejriwal का संदेश पहुंचाइए और अपनी सरकार बनाइए, आम आदमी पार्टी की सरकार उत्तर प्रदेश में बनाइए।
आज उत्तर प्रदेश को ऐसी हालत में पहुँचा दिया गया। हमने देखा कोरोना की महामारी में नदी के घाट पर लाशें सड़ी हुई मिली, चील कुत्ते कौवे नोचते रहे। हमने देखा उत्तर प्रदेश में किसान जब अपने फसल का दाम मांगने के लिए जाता है तो उसको लाठियों से पीटा जाता है, आँसू गैस के गोले छोड़े जाते हैं, उसके साथ अन्याय और अत्याचार इस सरकार ने किया। हमने देखा नौजवान जब अपना रोजगार मांगने के लिए सड़क पर निकलता है तो उसको लाठियों से पीटा जाता है, मुकदमे लगाए जाते हैं। और आम आदमी पार्टी का कार्यकर्ता जब किसानों के लिए, नौजवानों के लिए, माताओं बहनों की सुरक्षा के लिए संघर्ष करता है तो उसको भी लाठियाँ दी जाती हैं, जेल में डाला जाता है, मुकदमे किए जाते हैं। लेकिन आदित्यनाथ जी, हम आपके मुकदमे और लाठी से डरने वाले लोग नहीं हैं। ये आम आदमी का जन सैलाब है, हम आपसे लड़ेंगे और आपसे जीतेंगे। उत्तर प्रदेश आज ऐसी हालत में पहुँच गया भारतीय जनता पार्टी के शासन में, जहाँ हर वर्ग दुखी है, हर वर्ग परेशान है और सिर्फ दिन रात झूठ बोलने का काम सरकार करती है, दिन रात आपको गुमराह करने का काम करती है, नफरत की बुनियाद पे उत्तर प्रदेश की राजनीति को लाना चाहती है। हम नफरत की बुनियाद पे उत्तर प्रदेश की राजनीति को नहीं लाना चाहते, वो मुद्रा देकर राजनीति करना चाहते हैं, हम मुद्दा देकर राजनीति करना चाहते हैं। हमारी राजनीति मुद्दों की राजनीति है। और ऐलान किया है Arvind Kejriwal जी ने 300 यूनिट बिजली से लेकर तमाम उन योजनाओं का। और मैं अब ज्यादा उनके और आपके बीच में बाधा नहीं बनूँगा, मैं आमंत्रित करूँगा हिंदुस्तान की राजनीति को आम आदमी के घर तक पहुँचाने के वाले, हिंदुस्तान के आम इंसान को ताकत देने वाले, हिंदुस्तान के राजनीति में शिक्षा, स्वास्थ्य, बिजली, पानी, बुनियादी सुविधाओं को राजनीति के केंद्र में लाने वाले भारतीय राजनीति के पुरोधा भाई Arvind Kejriwal जी को, दिल्ली के मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी को मैं पूरे आदर और सम्मान के साथ आमंत्रित करता हूँ कि आए और अपने विचार रखें। और मैं आप सबसे चाहूँगा कि सारे साथी सामने आ जाएँ और अपने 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 जगहों से अरविंद जी के विचारों को सुने, अरविंद जी के संदेश को गांव-गांव तक ले जाएँ। एक बार जोरदार तालियाँ पीछे तक खड़े होकर, पीछे तक खड़े होकर एक बार जोरदार तालियाँ, जोरदार तालियाँ, हाथ उठाकर, दोनों हाथ उठाकर।
भ्रष्टाचार का एक ही काल, भ्रष्टाचार का एक ही काल, भारत माता की।
एक बार जोर से, पूरे दिल से भारत माता का जयकारा लगाएंगे। भारत माता की। पीछे तक सब लोग मुट्ठी बंद करेंगे, हाथ ऊपर करेंगे और पूरे दिल से बोलेंगे, भारत माता की। इनकलाब, इनकलाब, वंदे वंदे। दोस्तों, पिछले चुनाव में 2017 में भारतीय जनता पार्टी के देश के सबसे बड़े नेता ने उत्तर प्रदेश में आके कहा था कि अगर उत्तर प्रदेश में कब्रिस्तान बनते हैं तो शमशान घाट भी बनने चाहिए। पिछली बार भारतीय जनता पार्टी के सबसे बड़े नेता ने आके कहा था कि अगर उत्तर प्रदेश में कब्रिस्तान बनते हैं तो शमशान घाट भी बनने चाहिए। दोस्तों, पुरानी सरकारों ने उत्तर प्रदेश में कब्रिस्तान बनवाए, योगी जी ने पिछले पांच साल में केवल और केवल शमशान घाट बनवाए। आज मैं आपके बीच में आया हूं, एक मौका दे दो, आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवाऊंगा और आपके परिवार के लिए अस्पताल बनवाऊंगा। मेरे को स्कूल बनवाने आते हैं, मेरे को अस्पताल बनवाने आते हैं, दिल्ली में बनवा के आया हूं, उत्तर प्रदेश में भी बनवाऊंगा। इनको नहीं बनवाने आते, पिचहत्तर साल में इन्होंने नहीं बनवाए। ये केवल कब्रिस्तान और शमशान घाटी बना सकते हैं, वो बहुत बनवा दिया इन्होंने। अब बस, अब देश को स्कूल और अस्पताल चाहिए, स्कूल और अस्पताल केवल।
भारत माता की। Arvind Kejriwal.
दोस्तों, दुख की बात यह है कि पिछले पांच साल में उत्तर प्रदेश में योगी सरकार ने न केवल शमशान घाट बनवाए, बल्कि बहुत बड़ी संख्या में लोगों को शमशान घाट पहुंचाने का इंतजाम भी किया इन्होंने।
जिस तरह से कोरोना के दौरान इन्होंने मिसमैनेजमेंट किया, इनसे सरकार नहीं संभली इन लोगों से। पूरी दुनिया में थू थू हुई, पूरी दुनिया में, पूरी दुनिया में अगर एक कोई राज्य है, पूरी दुनिया में अगर एक कोई सूबा है जहां पे सबसे बुरा कोरोना का मैनेजमेंट हुआ तो वो उत्तर प्रदेश है। इनका इतना बुरा मैनेजमेंट था, इतना बुरा मैनेजमेंट था, इतना बुरा मैनेजमेंट था कि अमेरिका की सबसे बड़ी मैगजीन में इनको 10-10, 15-15 पेज के इश्तिहार देने पड़े। करोड़ों रुपए फूक दिए इन्होंने, करोड़ों रुपए फूक दिए योगी सरकार ने इश्तिहार देने में। अगर आपने अच्छा काम किया तो आपको इश्तिहार देने की क्या जरूरत है। आज पूरे देश में, पूरे देश के किसी कोने में चले जाओ, एक एक आदमी कहता है यार दिल्ली में केजरीवाल सरकार ने कोरोना बड़ा अच्छा मैनेजमेंट किया। कहता है कि नहीं कहता? पूरे देश में कोने कोने में बच्चा बच्चा कहता है यार केजरीवाल ने कोरोना बड़ा अच्छा मैनेज किया। बहुत बड़ी महामारी थी, मैं ये नहीं कह रहा सब कुछ ठीक था, बहुत बड़ी महामारी थी। हमने इश्तिहार नहीं दिए कि हमने कोरोना अच्छा मैनेजमेंट किया, हमने करोड़ों रुपए नहीं फूके। आज आप में से कोई दिल्ली चला जाओ, दिल्ली में जरा सा एक राउंड लगा लो, पूरे दिल्ली में केजरीवाल के होर्डिंग नहीं मिलते, योगी के होर्डिंग मिलते हैं। आज पूरी दिल्ली में मैंने काउंट करवाए, दिल्ली सरकार के 106 होर्डिंग लगे हुए हैं और योगी जी के 850 होर्डिंग लगे हुए हैं। कई बार तो मेरे को लगता है ये पता नहीं उत्तर प्रदेश का चुनाव लड़ रहे हैं कि दिल्ली का चुनाव लड़ रहे हैं। तो दोस्तों, इन्होंने आपकी खून पसीने की कमाई का पैसा जो आप टैक्स के रूप में देते हो, करोड़ों करोड़ों रुपए फूक दिया इन्होंने इश्तिहार में, इश्तिहारबाजी में। क्यों? क्योंकि इन्होंने इनके बस में इनने, इनसे सरकार नहीं चली, तो इन्होंने पांच साल में केवल शमशान घाट बनाए और जनता को शमशान घाट भेजने का इंतजाम करा। दोस्तों, मैं बाबा साहब अंबेडकर का बहुत बड़ा फैन हूं। फैन नहीं हूं, भक्त हूं मैं। भक्त भी नहीं हूं, पुजारी हूं मैं। पूजता हूं बाबा साहब अंबेडकर को मैं।
मैं जितना उनके जीवन के बारे में पढ़ता हूँ, जितना उनको पढ़ता हूँ, उतना मन में ताज्जुब होता है, यार ऐसा आदमी हो सकता है क्या, ऐसा इंसान था क्या दुनिया के अंदर। एक इतने गरीब से गरीब घर में जन्मे, बेहद गरीब घर में जन्मे, बचपन से छुआछूत बर्दाश्त की, अन्याय बर्दाश्त किया। और भाई साहब उस जमाने में, उस जमाने में, अंग्रेजों के जमाने में विदेशों से दो दो पीएचडी की डिग्री लेके आए थे, एक लंदन से और एक अमेरिका से। आज यहाँ इतने सारे लोग बैठे हैं, मेरे को नहीं लगता यहाँ चार या पांच से ज्यादा होंगे जिनके बच्चे अमेरिका लंदन में पीएचडी की डिग्री ला सकते हैं। आज के दुनिया में भी पीएचडी और लंदन से डिग्री लानी बड़ी मुश्किल है, नहीं? बहुत पैसे लगते हैं, स्कॉलरशिप आराम से नहीं मिलती, बहुत मुश्किल है पीएचडी की डिग्री लाना। उन्होंने एक नहीं दो दो पीएचडी की डिग्री लंदन से और अमेरिका से दो दो उस जमाने के अंदर में। बीच में मैं पढ़ रहा था, लंदन में उनकी डिग्री छूट गई, पैसे खत्म हो गए, वापस आए, यहाँ पे पैसे कमाए, फिर अपनी डिग्री पूरी करने के लिए दोबारा लंदन गए। क्या आदमी थे यार, क्या इंसान थे। उन्होंने मास्टर्स में, मास्टर्स मतलब एमए एमएससी, आपको पता है कितनी डिग्री ली थी मास्टर्स में? एक नी, दो नी, तीन नी, चार नी, बासठ एमए की थी उसने, बासठ विषयों के ऊपर, बासठ सब्जेक्ट्स के ऊपर एमए करी थी। भारत का संविधान लिखा ये तो सब जानते हैं। बाबा साहब का एक सपना था, बाबा साहब ये समझ गए थे कि समाज को बराबरी तभी मिलेगी जब हर बच्चा अच्छी शिक्षा पाएगा, शिक्षा पाना जरूरी है। बाबा साहब का सपना था इस देश के हर बच्चे को, चाहे वो गरीब के घर जन्मे, चाहे वो दलित के घर जन्मे, चाहे वो एससी के घर जन्मे, चाहे वो ब्राह्मण के घर जन्मे, किसी भी बच्चा जो इस देश में बच्चा पैदा हो उसको अच्छी शिक्षा मिलनी चाहिए। बाबा साहब का सपना था। आज सत्तर साल बाद भी हम सपना पूरा नहीं कर पाए। मैंने कसम खाई है, बाबा साहब का सपना मैं पूरा करूंगा।
Arvind Kejriwal, भारत माता की, भारत माता की, भ्रष्टाचार का एक ही काल।
मेरा पूरा जीवन, मेरी पूरी जिंदगी बाबा साहब का ये सपना पूरा करने में चली जाए तो मैं अपने जीवन को सार्थक मानूँगा। सात साल हो गए अब हमको दिल्ली में सरकार चलाते हुए। सात साल में एक ही चीज सीखा हूँ, पचहत्तर साल में इन पार्टियों ने जानबूझ के, जानबूझ के, मैं ये शब्द बड़े नपे तुले, जानबूझ के देश को गरीब रखा है, अशिक्षित रखा है, ताकि हम इनकी रैलियों में जाते रहे, हम इनके वोट बैंक बनते रहे। हमें पढ़ने नहीं दिया, जानबूझ के सरकारी स्कूल खराब रखे इन्होंने, जानबूझ के इन लोगों ने हमें अनपढ़ रखा। पाँच साल में अगर दिल्ली में हमने सरकारी स्कूल ठीक कर दिया तो यूपी में नहीं हो सकते थे, यूपी में भी हो सकते थे। करना नहीं चाहते ये लोग, इन्होंने जानबूझ के हमको अनपढ़ रखा है। अब नहीं चलेगा, अब जनता खड़ी हो गई है, अब जनता खड़ी हो गई, अब नहीं चलेगा।
Arvind Kejriwal, Arvind Kejriwal
तो दोस्तों, उत्तर प्रदेश में भी थोड़े दिन पहले, उत्तर प्रदेश में थोड़े दिन पहले मनीष सिसोदिया जी आए। मनीष सिसोदिया जी ने कहा, भाई मैं, हमारी उत्तर प्रदेश में सरकार बनी तो हम स्कूल अच्छे करेंगे। उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री ने शायद, संजय जी, शिक्षा मंत्री ने उनको डिबेट के लिए चैलेंज किया।
जी,
उन्होंने कहा उत्तर प्रदेश के शिक्षा मंत्री ने कि हमारे तो स्कूल बड़े अच्छे हैं, आके देखो। तो मनीष जी ने सोचा यार चल के देख लेते हैं, हम भी सीख लेंगे थोड़ा। मनीष जी आए देखने के लिए। भाई साहब Lucknow का पुलिस कमिश्नर भेज दिया कि मनीष सिसोदिया को गाड़ी से नीचे मत उतरने देना। तो इसका मतलब स्कूल ज्यादा ही खराब है। मैं आमंत्रित करता हूँ योगी आदित्यनाथ जी को, दिल्ली में आओ, कोई स्कूल देख लो, जिस मर्जी स्कूल में घुस जाओ।
अरविंद माता की, वंदे वंदे।
तो योगी जी ने तो पाँच साल सरकार चला ली, इनसे तो स्कूल ठीक हुए नहीं। योगी जी तुमसे ना हो पाएगा, इनसे तो स्कूल ठीक हुए नहीं। अब अगर आपको अच्छे स्कूल चाहिए, अगर उत्तर प्रदेश वालों को अच्छे स्कूल चाहिए, तो एक मौका आम आदमी पार्टी को दे दो, और अगर खराब स्कूल चाहिए तो इनको दोबारा वोट दे देना।
अच्छा, दिल्ली में आजकल 24 घंटे बिजली आती है जी। जब हमारी सरकार बनी 2015 में तो 8-8 10-10 घंटे के पावर कट लगते थे। अब हमने दिल्ली में सारी व्यवस्था ठीक कर दी। दिल्ली में अब 24 घंटे बिजली आती है। किस किस को पता है दिल्ली में 24 घंटे बिजली आती है? आप में से पूछना चाहता हूं, उत्तर प्रदेश में किस किस को 24 घंटे बिजली चाहिए? जरा से हाथ खड़े कर दो, जिस जिसको 24 घंटे बिजली चाहिए। तो पांच साल,
बिजली मुफ्त दिलाएगी,
पांच साल में योगी जी से तो हुआ नहीं। योगी जी तो अभी भी, मैंने सुना योगी जी के पहले 4-4 घंटे के पावर कट लगते थे। अब योगी जी के टाइम पे 8-8 घंटे के पावर कट लगते हैं। एक बार और बीजेपी को वोट दे दो, 12-12 घंटे के पावर कट लगा करेंगे। तो अगर आपको 24 घंटे बिजली चाहिए तो आम आदमी पार्टी को वोट दे देना, और अगर पावर कट चाहिए तो जाके योगी जी को वोट दे देना। दिल्ली में 24 घंटे बिजली मिलती है और भाई साहब मुफ्त बिजली मिलती है।
बिजली मुफ्त दिलाएगी, बिजली मुफ्त दिलाएगी। स्वागत करें। एक सेकंड। वो तो बोल ही चुके हैं।